हेलो दोस्तों, once again I'm very welcome back to the new video और आज जो है यहाँ पर आपके ACPC Engineering Admission Exam के रजिस्ट्रेशन के आस्ट यहाँ पर last day होने वाला है तीन दारिक राद 12 बज़े के बाद यहाँ पर आप जो है रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाओगे Engineering Admission के लिए दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर इस साल first time यह वाली scheme इंटर्ड्यूस की गई है कि जिसके अंदर best of two का यहाँ पर exam बल दिया गया है मतलब आप दो बार exam में appear होंगे, दोनों में से जो भी आपके अच्छे marks होंगे वो यहाँ पर consider होंगे किस के लिए admission के लिए तो यहाँ पर काफी सारे students ने 12th science में exam दी थी फिर भी वो दूसरी बार यहाँ पर exam दे रहे है क्योंकि उसको यहाँ पर लगता है कि यहाँ पर अच्छे mark आने के chances है तो इस साल यहाँ पर best of two वाली scheme थी उसके बाद यहाँ पर यह step भी नया आया है कि ACPC फिर से यहाँ पर registration कर रहा है क्योंकि यहाँ पर जो students improvement exam में पहले फेल हुए थे बट यहाँ पर improvement exam में पास होगे तो वो students यहाँ पर registration कर पाए और इसकी मदद से यहाँ पर जो है आप फिर से registration कर पाऊगे और आज इस event का last thing होने वाला है मतलब आज रात 12 बज़े के बाद यहाँ पर आप जो है registration नहीं कर पाऊगे तो make sure करना कि आपने अभी तक यहाँ पर आपका registration है वो ACPC के portal के उपर कर दिया होगा इसके अलावा यहाँ पर मैंने registration के step by step यहाँ पर आपको prescribe किया है इसकी category selection, annual income selection, TFWS का selection, hostel का selection यह सारे form में आप दो बार cross verify कर लेना क्योंकि होता क्या है कि 10 में से एक students का तो case ऐसा निकलता ही है कि जो यहाँ पर जो भी particular category में belong करता है ना वो भूल जाता है और वहाँ पर मतलब वो feel ही छूप जाता है थीक है तो ऐसी छोटी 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 गलतिया ना हो इसका make sure करना है इसका सही शित मतलब feel करना हो और इसके बाद ही यहाँ पर format को submit करना एक बार आप form submit करता होगे उसके बाद वो काफी difficult हो जाएगा उसको चेंज करना है तो that's why यहाँ पर make sure करना है कि आप यहाँ पर कोई भी गलतिया ना करो ठीक है so yeah that's it for today's video thank you very much for watching this video if you have any doubts then ask me in the comment section thank you bye bye